तो दोस्तों स्वागत है आपका amazinggardening यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आज मेरे हाथ में जो पौधा है ये एक बहुत ही खास तरीके का पौधा है और इसकी खूबसूरती भी काफ़ी ज़्यादा है। तो इस पौधे के बारे में आज हम सारी बातें इस वीडियो में करने वाले हैं। हम जानने वाले हैं कि आपको इस पौधे को अपने घर में कैसे लगाना चाहिए, इसकी केयर कैसे करनी चाहिए, इसको लगाते समय आपको मिट्टी कौन सी इस्तेमाल करनी चाहिए, पानी इसमें कितना देना चाहिए और इसको कितनी धूप पसंद है। इस तरीके की सारी बातें हम इस वीडियो में करेंगे, जिसकी मदद से अगर आप ये पौधा लगाते हो तो आपका ये पौधा मरेगा नहीं और सालों साल तक चलता रहेगा। तो इस वीडियो को आप लोग एंड तक देखिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि इस पौधे का नाम क्या है। इस पौधे का नाम है फेस्किएटेड Howarthia. ये एक Howarthia प्लांट की वैरायटी है, यानी कि ये एक Succulent पौधा है। Succulent वो पौधे होते हैं जिनकी पत्तियों में पहले से ही काफ़ी सारा पानी स्टोर होता है, यानी कि उनको आपको बार-बार पानी देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो इन पौधों की ये खास बात होती है कि आप इनको अगर सात से आठ दिन तक भी पानी नहीं दोगे तो भी ये पौधे मरेंगे नहीं। तो अगर आप लोग जॉब करते हो या फिर आपके पास gardening करने के लिए ज़्यादा समय नहीं है तो आपको इस तरीके के Succulent Plant लगाने चाहिए। तो दोस्तों चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि आपको इस पौधे को लगाते वक्त मिट्टी कैसी बनानी है। मिट्टी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप लोग मिट्टी पे ध्यान नहीं दोगे तो आप अपने पौधे की चाहे कितनी भी केयर कर लें वो अल्टीमेटली मर जाएगा, क्योंकि जो पौधा होता है वो जितना ऊपर से अच्छा होना चाहिए, पौधे की जड़ें भी उतनी अच्छी होनी चाहिए और पौधे की जड़ें तब अच्छी बनेंगी जब हमारी मिट्टी अच्छी होगी। तो इस पौधे की मिट्टी तैयार करने के लिए मैं आपको भी एक बहुत ही ज़्यादा ईजी तरीका बताता हूँ। आप जिस भी गमले में इस पौधे को लगाने वाले हो, आपको उस गमले में सबसे पहले तो 40% नॉर्मल सॉइल भर लेनी है। नॉर्मल जो सॉइल है, जो मिट्टी है, वो आप कहीं से भी ले सकते हैं, या तो आप किसी खेत से ले सकते हैं या फिर आप किसी गार्डन से ले सकते हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। उसके बाद आपको उस गमले में 20% भरनी है परलाइट। परलाइट वाइट कलर का सब्सटेंस होता है जिससे जो सॉइल है वो टाइट नहीं बनती और सॉइल पोरस बनती है, यानी कि सॉइल में से जितना भी एक्स्ट्रा वाटर होता है वो बाहर निकल जाता है। उसके बाद आपको गमले में भरनी है 20% कोकोपीट। कोकोपीट जो आपके मिट्टी है उसमें थोड़ा सा पानी एब्जॉर्ब करके रखेगी, क्योंकि ये भी ज़रूरी नहीं है कि सारा ही पानी बाहर निकल जाए, इसलिए आपको कोकोपीट भी मिलानी है 20%। और उसके बाद आपको सबसे टॉप पे रखना है 20% में वर्मी कंपोस्ट या फिर कोई भी ऑर्गेनिक मैन्योर। तो ऑर्गेनिक मैन्योर और वर्मी कंपोस्ट रखना इसलिए ज़रूरी है ताकि मिट्टी में न्यूट्रिएंट वैल्यू भी बनी रहे और हमारा जो पौधा है उसको सभी न्यूट्रिएंट्स मिलते रहें और वो अपनी ग्रोथ अच्छी तरीके से करता रहे। अब जब आपका गमला टॉप तक फुल हो चुका है तो अब आपको सारी चीज़ों को बाहर निकालना है और उनको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। और मिक्स करने के बाद ये सभी चीज़ों का जो मिक्सचर है वो आपको गमले के अंदर भर लेना है। उसके बाद आपको उसमें ये प्लांट लगाना है। तो अब जो आपने सॉइल रेडी करी है, ये काफ़ी अच्छी सॉइल रेडी हो गई है, इसमें सारी चीज़ें आपके प्लांट को मिल जाएंगी। अब हम बात करते हैं कि इस प्लांट को आपको पानी कितना देना चाहिए। तो इस प्लांट को आपको ज़्यादा पानी देने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये एक Succulent वैरायटी का पौधा है, यानी कि इसमें जो इसकी पत्तियां हैं उनके अंदर पहले से ही वाटर एब्जॉर्ब रहता है। तो अगर आप इसको बार-बार पानी देते रहोगे तो क्या होगा कि इसकी जो रूट्स हैं वो ख़राब होने लगेंगी और अगर रूट ख़राब होंगी तो अल्टीमेटली आपका प्लांट भी मर जाएगा। तो इसलिए आपको इसमें हफ्ते में केवल एक से दो बार ही वाटरिंग करनी है और वो भी तभी करनी है जब आपको लगे कि आपकी जो सॉइल है, पौधे की जो मिट्टी है वो सूखी हुई है। अगर पौधे की मिट्टी गीली है तो आपको वाटरिंग करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। चलिए अब बात करते हैं तीसरी और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ के बारे में कि आखिरकार इस पौधे को रखना कहाँ पर है। तो काफ़ी सारे लोग ये गलती कर देते हैं कि इस पौधे को नर्सरी से लेके आएंगे और अपने किसी ऐसी जगह रख देंगे गार्डन में जहाँ पे इस पौधे के ऊपर डायरेक्ट सनलाइट आएगी, यानी कि सूरज की डायरेक्ट रोशनी आएगी। तो ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना, क्योंकि ये एक इंडोर प्लांट है। इंडोर प्लांट का मतलब होता है कि इस प्लांट को ज़्यादा रोशनी की ज़रूरत नहीं है, ये लो लाइट में भी अच्छे तरीके से उग सकता है। तो इसलिए आप इस प्लांट को अपने घर में या तो किसी विंडो के पास रखें जहाँ पे सूरज की रोशनी आती हो, और या फिर किसी ऐसी जगह रखें जहाँ इसके ऊपर डायरेक्ट सनलाइट ना आए, तब आपको ये पौधा बहुत अच्छे तरीके से चलता रहेगा। तो चलिए, मुझे उम्मीद है आपको ये नॉलेज पसंद आई होगी। अब मैं आपको बताता हूँ एक ऐसी चीज़ जो आप लोग सुन के काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाओगे और आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया भी वो चीज़ लगेगी। तो यहाँ पर आइए। सो गाइज़, ये देखिए, ये जो पौधा है, इस एक पौधे के अंदर से काफ़ी सारे न्यू बेबी प्लांट्स निकले हुए हैं। तो ये जो आप इसके नीचे रूट्स देख रहे हैं, ये सभी प्लांट्स की अलग-अलग रूट्स हैं। तो अगर आप चाहते हो कि आपके घर में ये काफ़ी सारे प्लांट्स बन जाएं और आपको ज़्यादा पैसे भी ना खर्च करने पड़ें, तो आप इस एक प्लांट से काफ़ी सारे प्लांट्स रेडी कर सकते हो और अपने पूरे घर को इस प्लांट से डेकोरेट कर सकते हो। तो ये इस प्लांट की सबसे ज़्यादा खास बात है। और जितने भी Succulent प्लांट होते हैं उनको मल्टीप्लाई करना काफ़ी ज़्यादा ईजी होता है और ज़्यादातर Succulent प्लांट अपने अंदर से यानी कि उनके नीचे से बेबी प्लांट्स काफ़ी जल्दी निकालते हैं। सो गाइज, आप में से काफ़ी सारे लोग ये भी पूछते हो कि आप ऑनलाइन प्लांट कहाँ से खरीदते हो। तो ये जो प्लांट है ये इस बार मैंने मंगाया था मीशो से। मीशो पे एक ब्रांड है, वो है फुलवा एग्जॉटिक प्लांट के नेम से। तो वहाँ से मैंने प्लांट ऑर्डर किया था और मेरे को काफ़ी अच्छा प्लांट ये मिला है। तो अगर आपको भी ऐसा ही प्लांट खरीदना है तो इसका जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप इस प्लांट का लिंक चेक कर सकते हो और मीशो से जाके इस प्लांट को खरीद सकते हो। सो गाइज, अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो और इसमें दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो और आप इससे कुछ सीखे हो तो इस वीडियो को बाकी लोगों के साथ भी शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि उनको भी इस नॉलेज का पता लग पाए। अब मैं मिलूंगा आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में। टिल then आप लोग पेड़ पौधे लगाते रहिए और धरती को हरा भरा बनाए रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।